Welcome to Simply Laxmi's Life.
Hello guys, good morning. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि मेरे सारे फ्रेंड बहुत बहुत अच्छे हैं। और श्रावण का महीना है, बारिश तो खूब हो रही है, बट बालकनी में पानी नहीं आ रही है, तो इसीलिए प्लांट में मुझे पानी देना पड़ रहा है। और यहाँ पे मैं बना रही हूँ कृति के लिए फ्राइड राइस। आज उसको फ्राइड राइस टिफ़िन में देने वाली हूँ पनीर के साथ। तो पनीर रहता है ना, तो वो कुछ भी खा लेती है। आप लोग सोच रहे होंगे कि मेरे हाथ में क्या हुआ। एक्चुअली मैं पूरी बनाते बनाते ना मेरे हाथ में थोड़ा सा बर्न हो गया था, ऑयल आ गया था हाथ के ऊपर, तो इसीलिए। और एक हफ्ता लगा इसको ठीक होने में, मतलब थोड़ी ज़्यादा जल गई थी। नॉर्मली तो कुकिंग करते करते ऐसा जलता रहता है थोड़ा बहुत, तो इतना ज़्यादा इफ़ेक्ट नहीं करता है, लेकिन इस बार बहुत ज़्यादा ही ऑयल गिर गए थे हाथ में। तो जो भी हो, अभी मैं ठीक हूँ। तो यहाँ पे कृति की टिफ़िन भी रेडी हो गई है, कृति भी रेडी हो रही है। और मैं ना उसको थोड़ी जल्दी उठाती हूँ ताकि वो खुद का काम खुद कर ले, जैसे अपने ड्रेस निकालना, पहनना, सॉक्स पहनना। और बाल अभी भी मुझे बनाना पड़ता है, लेकिन वो ठीक है, अभी वो बहुत छोटी है ना।
I lose my breath whenever I see you.
Hey guys, good morning. So Kriti गई है स्कूल। आज उसको मैंने फ्राइड राइस बना के दिया है सुबह सुबह। पता नहीं खाएगी कि नहीं, क्योंकि स्कूल में ना वो ठंडा हो जाता है और पूरा जम जाता है, तो इसीलिए मुझे थोड़ा सा डाउट है कि वो क्या करेगी। लेकिन ये सब खाने के उसको आदत लग जाए, इसके लिए ना मैं उसको सारा कुछ देती हूँ। ओके, सो अतनु का आज ऑफिस है, मैं अभी जा रही हूँ फैमिलीज में, कुछ सामान लेना है, वेजिटेबल का shopping करना है और एक मुझे स्प्रे पेंट लेना है, तो वो मैं लूँगी। तो चलिए। और बैंगलोर पे ना जो फ्रेंड बैंगलोर से है वो शायद रिलेट कर पाएंगे, क्योंकि बहुत तेज हवा चल रही है, वेदर बहुत ख़राब है, मतलब आप बोल सकते हो एकदम ठंड स्टार्ट हो गई है बैंगलोर पे। तो कृति तो जैकेट पहन के जाती है, लेकिन मैं या अतनु जो भी नीचे छोड़ने, अतनु को तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, मैं नीचे जाती हूँ ना उसको छोड़ने के लिए, तो ऐसा लगता है कि मुझे ही कोल्ड हो जाएगा। तो बैंगलोर में अभी बहुत तेज हवा चल रहा है, दूसरी जगह पे जैसे वेदर है ना, बैंगलोर का ठीक उल्टा अभी। आज ना मैं आई हूँ मार्केट और वेजिटेबल तो लूँगी ही, लेकिन साथ में ऐसे ही घूम रही हूँ। और होता है ना जब आप थोड़ा टाइम मिलता है आपको तो थोड़ा बहुत सामान देखने का मौका मिलता है। तो मैं किचन के बारे में सोच के मैं कोई shopping कर रही हूँ। बहुत जल्द मैं किचन के ऊपर भी काम करूँगी, क्योंकि बहुत दिन हो गया किचन का डीप क्लीनिंग मैंने नहीं किया है। सो डीप क्लीनिंग करूँगी और कुछ सामान इसके लिए देख रही थी मैं organisation के लिए।
बट वो एक्चुअली क्या होता है ना, सबके साथ आओ तो इतना ज़्यादा मैं टाइम नहीं दे पाती हूँ बट जब मैं ऐसे ही आती हूँ थोड़ा टाइम लेके तो इस तरह से मैं थोड़ा बहुत घूम के अपनी पसंद की कुछ चीज़ें shopping भी कर लेती हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे आज किया है। सो चलिए घर जाके मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी क्या क्या मैंने लिया है।
ओके सो नॉर्मली तो मैंने वेजिटेबल का shopping किया है। साथ में ये कुछ एक्स्ट्रा सामान मैंने लिया है, जैसे ये एक लाइटर मैंने लिया है, मेरा वाला लाइटर एकदम से ख़राब हो गया था। और ये एक बड़ा वाला स्पून लिया है सर्व करने के लिए सब्ज़ी वगैरह, क्योंकि ना छोटा वाला चम्मच से ना नहीं होता था। और ये मैंने लिया है बैंगन वगैरह, टमाटर वगैरह बर्न करने के लिए। ये हम लोग भरता बनाने के लिए यूज़ करेंगे, टमाटर भरता बैंगन भरता बर्न करेंगे इससे। और ये मुझे बहुत अच्छा लगा। ये एक्चुअली क्या है ना, मिल्क वगैरह ढकने के लिए, गर्म खाना ढकने के लिए ये इसमें एक जाली है। चलिए इसको ओपन करते हैं, उसके बाद दिखाती हूँ। और ये ना एक्चुअली ऐसा है, अगर आप गर्म खाना ढक के रखते हो, मिल्क ढक के रखते हो, जब मिल्क गर्म रहता है तो तो इसीलिए मैंने इसको लिया है। ये काफ़ी यूज़फुल होगा मुझे लगता है। तो ये वाला कैप मुझे अच्छा लगा। और ये देखो, ये मेरा मिल्क रखने वाला है, तो इसमें आराम से मैं ऐसे ढक सकती हूँ। ये तो सबसे बड़ा है। और ये मैंने गैस लाइटर लिया है गैस के साथ, क्योंकि ये ख़त्म हो जाता है तो ये बाद में नहीं मिलता है, तो ये मैंने इस बार लिया है। और ये ना दिवाली के टाइम बहुत ज़्यादा हेल्प होता है इससे, तो मैंने ख़रीद के रख दिया है, बाद में यूज़ करूँगी। और साथ में ये कुछ Fevikwik, cello tape, paper tape, और हाँ ये मैंने लिया है आ, एक सॉल्ट रखने के लिए। मेरा वाला ख़राब हो गया था। और इसका ना मतलब दोनों दोनों ही है, मतलब बड़ा वाला भी है, बड़े से निकाल सकते हैं, ये भी है। सो ये मुझे अच्छा लगा तो ये मैंने लिया है। बाकी वेजिटेबल सब सब कुछ लिया है हमने।
जब मैंने मेकओवर वीडियो डाला था उसमें काफ़ी सारे कमेंट्स इस Chest Of Drawer के बारे में आया है। एक्चुअली उस वीडियो के नीचे भी हमने इस ड्रॉयर का लिंक दे दिया था, लेकिन उसमें साइड बोर्ड करके लिखा हुआ था, Chest Of Drawer नहीं लिखा हुआ था, इसीलिए बहुत सारे फ्रेंड को वो समझ में नहीं आया। सो, इस वीडियो के नीचे भी मैं इसका लिंक डाल दूंगी। ये हमने अमेज़ॉन से नहीं लिया है, ये अलग एक वेबसाइट से लिया है, उसी वेबसाइट का लिंक मैं डाल दूंगी। और ये एक्चुअली थोड़ा सा टाइम टेकिंग होता है, मतलब आप जैसे अमेज़ॉन में आपको बहुत जल्दी डिलीवरी मिल जाता है सामान का, बस इसमें थोड़ा डिले होता है। मतलब वन मंथ के करीब हम लोगों को ये डिलीवरी मिलने में लगा। उसके बाद फोर्टी आवर्स, मतलब फोर्टी फोर्टी फाइव आवर्स के अंदर ये फिट करने के लिए आते हैं। तो थोड़ा सा टाइम टेकिंग होता है, तो ज़्यादा ही टाइम हम लोगों को लग गया था। एक्चुअली हम लोगों को इतना ज़्यादा पता नहीं था कि ये इतना टाइम टेकिंग होगा, लेकिन हाँ फाइनली हम लोग बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड है क्योंकि क्वालिटी वाइज ये Chest Of Drawer बहुत अच्छा है, डिज़ाइन वाइज बहुत अच्छा है, क्योंकि इसका डिज़ाइन हम लोगों को काफ़ी अच्छा लगा। चार हम लोगों को ड्रॉयर मिला है, दो
साइड का स्टोरेज मिला है। और ड्रॉयर रहने से क्या होता है ना, आप छोटे छोटे सामान जो है रख सकते हो, जो हम लोगों के लिए बहुत ही ज़रूरी हो गया था। क्योंकि पहले आपने देखा था कि टेबल के ऊपर बहुत सारा सामान रखा हुआ था, वो हम लोग नहीं चाहते थे, तो इसीलिए हम लोगों ने ये वाला ऑर्डर किया था। एंड सच में ये हम लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल हुआ। And thank you so much, आप सबने मेरी मेकओवर को इतना पसंद किया है। इस बार का मेकओवर ना मुझे भी बहुत पसंद आया है सच में। कभी-कभी ऐसा होता है ना, करने के बाद लगता है कि हाँ ये करना सही नहीं था, ये करना चाहिए था, बट इस बार मैं फुल्ली सेटिस्फाइड हूँ। और साथ में आप लोगों का प्यार, आप लोगों ने इतना पसंद किया है। और हाँ, मेरे काफ़ी सारे फ्रेंड ने मुझे काफ़ी सारे सजेशन भी दिया है, आ, वो भी मैं नेक्स्ट टाइम ट्राई करूँगी। लेकिन हाँ, कुछ कुछ चीज़ें ऐसे हैं जिसके बारे में मैं बोलना चाहूँगी। जैसे आपने बोला है कि वॉशरूम का जो डोर है वो वाइट कलर करने के लिए, बट वो मुझे येलो में ज़्यादा अच्छा लगा। और आप में से बहुत सारे फ्रेंड ने बोला है कि जो फ्रेम था वाइट कलर का बेड के पीछे, वो भी आ, मतलब वाइट कलर ना करूँ तो ज़्यादा अच्छा लगता है। लेकिन मुझे लगता है कि वाइट कलर करने से ना वो ज़्यादा निखर के आया है, तो इसीलिए मैंने उसको वाइट कलर में ही रखा है। उसका जो एक ब्राउन कलर था ना, उसमें इतना ज़्यादा खिल नहीं रहा था वॉल के ऊपर वो, तो इसीलिए मैंने उसको वाइट कलर में पेंट किया है। ओके, सो ये दो चीज़ मुझे बोलना था, आप लोगों के साथ शेयर करना था। और हाँ, यहाँ पे मैं एक एक करके सारे organisation कर रही हूँ। अतनु के जितने सारे छोटे छोटे सामान रहता है वो सब ऊपर वाले जो ड्रॉयर है उसमें रखा है। यहाँ पे एक्चुअली ज़्यादातर अतनु का सामान रहेगा, क्योंकि जो उसका वर्क टेबल था उसके ऊपर काफ़ी सारा सामान था। और ये वाला ड्रॉयर हमने कैमरा वगैरह, स्टैंड वगैरह रखने के लिए यूज़ किया है। तो बहुत सारी जगह है, बहुत सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पे ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं। सो, जैसे कि ऊपर का पोर्शन आप देख सकते हो, काफ़ी जगह है और भी, तो और भी कुछ सामान मैं रख सकती हूँ। ये वाला ड्रॉयर मेरे लिए है क्योंकि यहाँ पे सारे गैजेट्स वगैरह है और साथ में चार्जर वगैरह, तो सारा कुछ हमने यहाँ पे रख दिया है। और ये वाला जो मैट आप देख रहे हो ना, ये मेरे किचन के लिए था, तो मैं फ़िलहाल मैं इसको यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। बाद में मैं और ज़्यादा लेके आऊँगी और अच्छी तरह से organisation करूँगी। और यहाँ पे ना कृति का छोटा वाला लैपटॉप आता है और अतनु का ऑफिस लैपटॉप आता है। मेरा वाला लैपटॉप थोड़ा सा बड़ा है तो मैं ऊपर ही रखती हूँ। और नीचे का जो ड्रॉयर है इसमें भी अतनु का कुछ सामान ही ऑर्गेनाइज़ करूँगी। ऑर्गेनाइज़ तो अच्छी तरह से नहीं हो रहा है, अभी जस्ट फ़िलहाल सामान को रख रही हूँ और भी काफ़ी सारा सामान इसमें आ जाएगा।
You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire.
I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me.
ये वाला जो है ना, इसमें हमने बीच का जो सेल्फ है ये हटा दिया है, इसको मैंने साइड में इधर ही रख दिया है। मतलब जब मुझे ज़रूरत पड़ेगा इसको फिर से ऐसे लगा दूंगी। और हमने ना इसको इतना बड़ा इसलिए रखा है ताकि इसमें अतनु का ये वाला बैग आ जाता है। और ये वाला बैग ना ऐसे ही बाहर रहता था तो इतना अच्छा नहीं लगता था दिखने में, तो इसीलिए अभी अंदर रह रहा है। तो बाहर का पोर्शन एकदम नीट एंड क्लीन है, कुछ भी बाहर नहीं रह रहा है, बाहर से अच्छा दिख रहा है। सो ये जगह मुझे काफ़ी नीट एंड क्लीन लग रहा है इस Chest Of Drawer के लिए। और इसके ऊपर हमने छोटे-छोटे दो सामान रखा है। ये वाला जो एक, अ, शोपीस आप देख रहे हो ना, ये मेरे एक फ्रेंड ने मुझे दिया था। अ, सो ये मेरे लिए बहुत ख़ास है। और आप देख सकते हो सामने का जो खाली पोर्शन है वहाँ पे एक लैपटॉप रहता है। और हाँ, काफ़ी सारे फ्रेंड ने घड़ी के बारे में बोला है कि घड़ी वहाँ पे अच्छा नहीं लग रहा है, आप वाइट वाले जो आपका पिलर है उसमें रखो, लेकिन वहाँ पे मैं अगर घड़ी रखूँगी तो बेड से मैं उसको देख नहीं पाऊँगी, इसीलिए मैंने घड़ी को उस वॉल पे रखा है ताकि मैं बेड से ही घड़ी को देख पाऊँ सुबह सुबह। सो, बस यही था आज का मेरा organisation. कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट vlog में, तब तक के लिए bye bye, take care and be safe.